हुआ है, ये कंपार्टमेंट का नाम होता है टेस्टिकुलर लोब्यूल्स, ठीक है। और हर एक कंपार्टमेंट में लगभग एक से तीन सेमानिफेरस ट्यूब्यूल होती है। Each lobule contains one two three highly coiled seminiferous tubules in which sperms are produced, ठीक है। तो ये जो देखिए, ये जो ट्यूब्यूल यहाँ पर ऐसे दिख रही है आपको बाहर आई हुई, ये हाईली कॉइल्ड रूप में हर एक लोब्यूल में लगभग एक से तीन सेमानिफेरस ट्यूब्यूल अंदर की तरफ होती हैं, ठीक है। और यही जो सेमानिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, पतली पतली नलियां हैं, बहुत पतली पतली धागे जैसी। तो इनके अंदर ही जो जर्म सेल्स होती हैं और सर्टोली सेल्स होती हैं, इन ट्यूब्यूल्स के अंदर अंदर ही जर्म सेल्स होती हैं और सर्टोली सेल्स होती हैं। देखिए जैसे कि यहाँ पर आप देखिए, ये एक ट्यूब्यूल है, इस एक ट्यूब्यूल के अंदर दो प्रकार की सेल्स होती हैं। इस ट्यूब्यूल के अंदर जो है जर्म सेल्स रहेंगी और सर्टोली सेल्स रहेंगी। जर्म सेल ही आगे चल करके माइटो माइटोसिस और मियोसिस करके स्पर्म का फॉर्मेशन करती है, और जो सर्टोली सेल्स है वो स्पर्म को डेवलप करने में, नरिशमेंट देने में हेल्प करती है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ आप देख रहे हैं कि इस जो स्पेस है, इन ट्यूब्यूल्स के अलावा भी इनमें बीच बीच में कुछ स्पेस बचेगा, तो उस स्पेस में वो खाली जगह जो होती है जिसे इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं, उस स्पेस में भी स्पेशल सेल्स होते हैं जिन्हें हम लेडिग सेल्स कहते हैं। और ये इस तरीके से आपने देखा कि जो टेस्टिस है, टेस्टिस के अंदर तीन बेसिक स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई देते हैं। एक आपको मेल जर्म सेल्स मिलेगी जिसे स्पर्मेटोगोनिया भी कहते हैं, सर्टोली सेल्स मिलेंगी जिसमें जिनका काम होगा स्पर्म को, सर्टोली सेल्स का काम होगा नरिशमेंट स्पर्म को प्रोवाइड करना। और इसके अलावा जो सेमानिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं इनके बाहर जो स्पेसेस हैं उनमें जिसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स भी होती हैं, वहाँ पर कुछ सेल्स होती हैं जिनका नाम होता है लेडिग सेल्स या इन्हीं का नाम है इंटरस्टिशियल सेल्स। इंटरस्टिशियल्स मतलब बीच बीच में जो खाली स्थान है उस जगह में रहने वाली कोशिकाएं, तो इन्हीं का नाम लेडिग नामक साइंटिस्ट ने दिया था, इसलिए इसका नाम लेडिग सेल्स है। तो लेडिग सेल्स या इंटरस्टिशियल सेल्स जो सेमानिफेरस ट्यूब्यूल्स के बीच बीच में पाई जाती हैं और जो ट्यूब्यूल्स के अंदर पाई जाती है मेल जर्म सेल्स और सर्टोली सेल्स। तो यही तीन बेसिक स्ट्रक्चर हैं जो टेस्टिस के अंदर पाए जाते हैं। अब इसमें से इन तीनों का क्या क्या काम है ये हम डिटेल में देखते हैं। The male germ cells undergo meiotic divisions. ये जो मेल जर्म सेल है पहले ये थोड़ा ग्रो करती है और स्पर्मेटोगोनिया बनाती है माइटोसिस से, और माइटोसिस से ही स्पर्मेटोगोनिया प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में बदल जाती है। तो पहले माइटोटिक डिवीजन होता है, फिर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स जो बनती हैं उनमें फर्स्ट मियोसिस होती है जिससे सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स बनती है, फिर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में सेकेंड मियोसिस होती है और उससे फाइनली स्पर्मेटिड्स का फॉर्मेशन हो जाता है। और इन्हीं स्पर्मेटिड्स में कुछ स्ट्रक्चरल फंक्शनल चेंजेस आते हैं और उन चेंजेस और मॉडिफिकेशंस के बाद वो स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म में बदल जाते हैं।
इसके अलावा जो सर्टोली सेल्स पाई जाती हैं, इनका काम क्या है, ये डेवलपिंग स्पर्म सेल्स को नरिशमेंट, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। सेमाइनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर जो स्पेस है जिसे इंटरस्टिशियल स्पेसेस कहते हैं, इनमें स्मॉल ब्लड वेसल्स होती हैं और इंटरस्टिशियल सेल्स पाई जाती हैं जिन्हें कि लेडिक सेल्स कहते हैं। इनका क्या काम होता है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल है, ये सिक्रीट करती हैं टेस्टिकुलर हार्मोन जिसका नाम है एंड्रोजन, और इसी एंड्रोजन का नाम होता है टेस्टोस्टेरोन। यानी कि टेस्टिस में जो लेडिक सेल्स या इंटरस्टिशियल सेल्स पाई जाती हैं वही टेस्टोस्टेरोन या एंड्रोजन हार्मोन रिलीज करती हैं। इसके अलावा कुछ इम्यूनोलॉजिकली कॉम्पिटेंट सेल्स भी पाई जाती हैं ताकि कोई अगर फंगस या बैक्टीरिया किस टाइप का कुछ भी डेवलप हो रहा हो तो उसे किल किया जा सके, ठीक है। अ, फिर मेल्स, इसके अलावा कुछ एसेसरी डक्ट्स होती हैं जैसे कि रेटिटेस्टिस है, वास इफरेंशिया है, एपिडिडाइमिस है और वास डिफरेंस है। स्ट्रक्चर में हमने वास डिफरेंस मैंने आपको दिखाया था तो वो बाहर ही दिखाई देता है जब टेस्टिस से बाहर निकलता है, लेकिन यहाँ आप इस वाले डायग्राम में मैं आपको फिर से दिखाती हूँ कि, अ, ये जो डायग्राम था, इस डायग्राम में आप देखिए कि, अ, इस डायग्राम के बाद जो हम लोगों ने सेकंड डायग्राम देखा था, ये वाला डायग्राम, इस डायग्राम में देखिए, इस डायग्राम में इन स्ट्रक्चर्स को जिन्हें हम एसेसरी डक्ट्स कह रहे हैं क्लियरली दिखाया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि जब टेस्टिस से जैसे ही ये डक्ट्स बाहर निकलती हैं तो तुरंत ही इन्हें हम क्या कहते हैं, रेटी टेस्टिस कहते हैं। फिर ये जब ये बाहर निकलती हैं और ये जो ये ऐसे यहाँ स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये वासा इफरेंशिया है, इफरेंट बाहर जा रही हैं। फिर ये बाहर आकर एक जगह फिर ये गुच्छे जैसा स्ट्रक्चर बनाती हैं, बंच बनाती हैं, तो इसे बोलते हैं एपिडिडाइमिस बोलते हैं। और ये जो एपिडिडाइमिस है, ये एपिडिडाइमिस जो है यही आगे जाकर कंटिन्यू करता है और वास डिफरेंस बनाता है। तो ये जो एसोसिएटेड डक्ट्स हैं एक्चुअली यही टेस्टिस के अंदर जो स्पर्म बन रहा है, ये इन्हीं जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं यही कंटिन्यू होकर रेटी टेस्टिस बनाएँगी, वासा इफरेंशिया बनाएँगी, एपिडिडाइमिस बनाएँगी और आगे चलकर यही जो है वो वास डिफरेंस बनता है। और यही वास डिफरेंस जो है वो यूरेथ्रा के थ्रू बाहर ओपन होता है और जिसके माध्यम से जो अंदर स्पर्म बने हैं वो ये आउटसाइड बॉडी रिलीज कर सकता है। और सा-, इसके रिलीज होने के पहले ही इसमें seminal vesicle, paired seminal vesicles होते हैं, उनके सिक्रीशंस, प्रोस्टेट ग्लैंड के सिक्रीशंस और बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड के सिक्रीशंस भी इसमें मिलते हैं। तो इस तरीके से ये स्ट्रक्चर्स आप देख सकते हैं। और तो the male सेक्स एसेसरी डक्ट्स में रेटी टेस्टिस, वासा इफ्रेंसिया, एपिडिडाइमिस और वास डिफरेंस आते हैं। द सेमानिफेरस ट्यूब्यूल्स जो टेस्टिस की हैं वो ओपन होती हैं वासा इफ्रेंशिया में रेटी टेस्टिस के थ्रू। फिर वासा इफ्रेंशिया टेस्टिस को छोड़कर एपिडिडाइमिस में ओपन होती है और located along the posterior surface of each testis. The epididymis leads to vas deferens that ascends to the abdomen and loops over the urinary bladder. ये आप स्ट्रक्चर में देख सकते हैं। It receives a duct from seminal vesicles and opens into urethra as the ejaculatory duct. Okay, these ducts store and transport the sperms. ये जो डक्ट्स हैं ये स्पर्म को स्टोर करने में और ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करती हैं और टेस्टिस के बाहर भेजती हैं यूरेथ्रा के through. Urethra originates from the urinary bladder. Directly ये यूरिनरी ब्लैडर से रिलीज होता है और पेनिस के थ्रू एक्सटर्नल ओपनिंग यूरेथ्रल मेटिस में ओपन करता है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ तक हमने देख लिया। फिर जो मेल का एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन है वो पेनिस है, जो स्पेशल टिश्यू के द्वारा बना होता है, जो कि इंसेमिनेशन का काम करते हैं, यानी कि इनकी मदद से ये फीमेल की बॉडी में स्पर्म का ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एसेसरी मेल डक्ट्स के अलावा एसेसरी मेल ग्लैंड्स भी पाई जाती हैं, जिसमें आपको बताया था मैंने सेमाइनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्लैंड और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड पाई जाती है। तो जिसमें से सेमाइनल वेसिकल और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड जो है वो पेयर्ड स्ट्रक्चर है, जबकि प्रोस्टेट ग्लैंड एक सिंगल स्ट्रक्चर है। तो इनके जो ग्लैंड्स के सिक्रीशन है वो सेमाइनल प्लाज्मा लाइक स्ट्रक्चर, एक प्लाज्मा लाइक फ्लूइड रिलीज करते हैं, जो कि फ्रुक्टोज में कैल्शियम और एंजाइम जिनमें प्रेजेंट होता है। यानी कि जो सेमाइनल प्लाज्मा होता है उसमें फ्रक्टोज प्रेजेंट होता है, कैल्शियम और एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, और यानी कि सेमाइनल वेसिकल में स्पेशली तो स्पर्म स्टोर रहता है। और जो प्रोस्टेट ग्लैंड है वो बेसिकली वही फ्रक्टोज, कैल्शियम और एंजाइम्स रिलीज करती है। और जो तीसरी पेयर्ड ग्लैंड है बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड, वो लुब्रिकेशन ऑफ पेनिस में हेल्प करती है, ताकि स्पर्म के ट्रांसफ़र के टाइम में हेल्प हो सके। तो ये आपने देखा कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इन डक्ट्स का और ग्लैंड्स का। तो सभी का काम क्या है पूछा जाता है, रोल क्या है पूछा जाता है, एक एक नंबर में कभी भी कुछ भी पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि लेडिग सेल्स जो हैं तीन तरीके की सेल हमें दिखाई दी। एक तो दिखाई दी सेमानिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर जर्म सेल्स दिखाई दी, जो फाइनली वही बनाती हैं स्पर्म्स को, और दूसरी उनको नरिशमेंट देने वाली सर्टोली सेल्स दिखाई दी, जो कि डेवलपिंग स्पर्म को नरिशमेंट देती हैं। फिर दूसरी आपको लीडिक सेल्स तीसरी दिखाई देती हैं, जो ट्यूब्यूल के बाहर टेस्टिस के अंदर जो स्पेसेस होते हैं उनमें होते हैं। तो ये क्या काम करती हैं, इनका ही जो सिक्रेशन है वो एंड्रोजन या टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बनाना है और इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्या करता है ये, स्पर्मेटोजेनेसिस के प्रोसेस को कंट्रोल तो करता ही है, साथ ही साथ ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स का डेवलपमेंट मेल में कराता है। जब तक टेस्टोस्टेरोन रिलीज होना शुरू नहीं होता है मेल की बॉडी में, तब तक उसमें सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स डेवलप नहीं होते हैं। यानी कि जैसे मेल की पिच जो होती है वो लो पिच हो जाती है, मोटी आवाज़ हो जाती है, और अंडर आर्म्स के बाल जो होते हैं, आर्म पिट हेयर्स डेवलप हो जाते हैं, अदर हेयर्स डेवलप होते हैं बॉडी में। और इसके अलावा उनमें जो मसल्स होती हैं उनका डेवलपमेंट हो जाता है अलग तरीके से। तो ये जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं इनका भी डेवलपमेंट जो है वो इसी हार्मोन की वजह से होता है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की वजह से, ठीक है। तो लेडिक सेल्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। फिर स्पर्मेटोजेनेसिस में जो ये सेल्स हैं, इसमें आपने हमने देखा कि तीन प्रकार की सेल्स हैं। एक जर्म सेल्स है या जिसे जर्मिनल एपिथेलियल सेल्स कहेंगे, और ये सेमानिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, उसके अंदर ये सेल्स भरी हुई होती हैं। और इसी के साथ साथ उन दूसरी सेल्स भी होती है जिन्हें नर्स, जो नर्सिंग का काम करती हैं, जिन्हें सर्टोली सेल्स कहते हैं। यही जो जर्म सेल्स होती हैं ये पहले माइटोसिस करके स्पर्मेटोगोनियम बनाती हैं, फिर माइटोसिस से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स बनाती हैं, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में मियोसिस होती है तो उससे सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स बनती है, इसका सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में सेकेंड मियोसिस होती है, स्पर्मेटिड्स बनते हैं, फिर स्पर्मेटिड्स में मॉडिफिकेशंस होते हैं जिसमें इंपॉर्टेंट रोल होता है सर्टोली सेल्स का। अब सर जब स्पर्मेटिड्स बन जाते हैं तो इनका जो हेड रीजन होता है वो सर्टोली सेल्स में एम्बेडेड हो जाता है और फिर ये मॉडिफाई होकर स्पर्मेटोजोआ बना लेते हैं, और स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ बनने को ही स्पर्मियोजेनेसिस कहते हैं। और ये प्रोसेस हम लोग अभी आगे डिस्कस करेंगे। तीसरी टाइप की जो सेल है लेडिक सेल्स, जो कहाँ पाई जा रही थी, सेमानिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर, जहाँ जहाँ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स हैं और लोब्यूल के अंदर ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स है, तो लोब्यूल के अंदर इन ट्यूब के अलावा जो खाली जगह बचती है उस जगह में जो स्पेशल सेल्स पाई जाते हैं इन्हें लेडिक सेल्स या इंटरस्टिशियल सेल्स कहते हैं। These cells are endocrinal cells, endocrinal because they release hormone, name of the hormone is testosterone. Very important discussion. तो इस तरह से आपने देखा कि जो स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस है बेसिकली तीन तरह की सेल्स इसमें इन्वॉल्व हो रही हैं। एक तो इस पर जर्म सेल्स हैं, सर्टोली सेल्स है, लेडिक सेल्स है, और तीनों के क्या काम है, इंपॉर्टेंट रोल है, वो हमने देख लिया। क्रिप्टो और फिर इसके अलावा अब हम जो डिस्कशन है वो नेक्स्ट स्लाइड में करेंगे।